नमस्कार साथियों, रॉक्टर उबंखना उम्योपथे क्लीनिंग पर फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे बहुत कॉमन समस्या फ्रोजन शोल्डर के विशह में आप सब जानते हैं और परिवार में कोई न कोई हमारे बड़े बुजुद इससे एफेक्टेड भी रहते है फ्रोजन शोल्डर वाय स्थिती होती है कि जब आपके जो कंदे होते हैं यहाँ तरह से फ्रीज होने लगते हैं इसका movement बहुत restrict हो जाता है मतलब ना यह पीछे जा पाते हैं ना हाथ उपर जा पाता है ना आगे आपाता है जब यहाँ condition होती है यही frozen shoulder की condition होती है हम आपको बताएंगे frozen shoulder को ठीक करने की 10 कारगर homeopathic दमाएं और यह वास्तव से आपको सही कर देंगी सबसे पहले साथियों जान लेते है frozen shoulder होता क्या है frozen shoulder के समझने के लिए हमको यह समझना पड़ेगा कि हमारा जो यह joint होता है shoulder joint होता है यह तीन हड्डियों से बना होता है एक तो यहाँ आप जो देख रहे हैं उस humerus उसके अलाबा यहाँ collar bone और उसके अलाबा यह scapula जो पीछे होती है यह तीन हड्डियां मिलके यहाँ पर एक shoulder bone बनाती है joint बनाती है और यहाँ एक capsule में encapsulated होता है जो की चारों तरफ से वो tissue surround करता है तो जब वहाँ tissue में जब वहाँ tissue में आपका scaring हो जाती है tissue ठीक हो जाता है तो जो अंदर यहाँ पर sinival fluid होता है उसका space कम बचता है और आपका joint freely move नहीं कर पाता है वहाँ condition जिसमें joint freely move नहीं कर पाता है उसी को frozen shoulder कहते हैं यानि कि जो आपका capsule होता है joint का वहाँ इसको tightly bind करने लगता है उसमें scaring के कारण less space बचता है और वही frozen shoulder की स्थिति होती है frozen shoulder साथियों एक ऐसी समस्या है जो कि दो से तीन साल में अपने आप ठीक भी हो जाती है इसकी तीन stage होती है पहली stage में आपका movement थोड़ा restricted होता है दूसरी stage में आपका movement बिलकुल restricted होता है और तीसरी जो resolving stage होती है उसमें आपका movement free होने लगता है लेकिन आप दो से तीन साल कष्ट क्यों जे लें इसके symptoms हाती हो यह move नहीं करता है यही इसके symptoms होते हैं cause हमने आपको बता दिया कि जब यहां पर यह जो tissue होता है जो capsule होता है इसको adhesive capsulitis भी कहते हैं वहाँ जो capsule होता है पूरा जो पांधे रखता है जोड को जब उसमें scaring of tissue के कारण वो capsule की thickening हो जाती है और senival fluid की कमी हो जाती है तो यहां jam हो जाता है तो वही कारण होता है frozen shoulder था हमने आंतोर पे clinic experience पे देखा है diabetes के जित्ते patient आते हैं उसमें 70% patients को यह frozen shoulder की शिकायत होती है ऐसा हमने अपने clinic के तज़ुर्वे में देखा है लेकिन अगर आपको यहां समस्या है तो कोई बात नहीं उसका उपाई भी है हम आपको बताएंगे यहां दवाएं आपके जानकारी के लिए हैं कोगि किसी भी physiology के बहुत से कारण हो सकते हैं तो वह आपका doctor ही उसको सही determine कर पाएगा यहां आपकी जानकारी के लिए दवाएं हैं कोई भी दवा बिना किसी कुसल्ची के सबसे पूछे आप ना दे साथियों सोजें शोल्डर को ठीक करने की नंबर एक दवा हुमियों पैथी में रस्टॉक्स है अगर आपका शोल्डर में stiffness आ गई है ठीक से हाथ मूव नहीं कर पा रहा है और आप तकलीफ में हैं तो रस्टॉक्स आपके लिए बहुत अच्छी दवा है उस इस्तिती में कि जब पात के मूवमेंट से और सिकाई से आराम मिलता हो अगर आपको थोड़ा सा जवाप मूफ करते हैं रस्टॉक्स का पावर की दो दो दूबून दिन में तीन वार आप लेते रहें कुछ वक्त तक आपको पेन में भी आराम मिलेगा आपका मूवमेंट भी खुलेगा और यहां बहुत सक्त हो गया है यहां भी ठीक हो जाएगा एक कंडिशन साथ हीमा आती है closing shoulder में जो और सुबासाही हो गया तो इस स्थिती में frozen shoulder को ठीक करने की बहुत कारगरदवा miserium है आप miserium 30-22 दिन में 3 बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका जो रात का दर्ध है frozen shoulder का यहाँ भी खतम हो गया और आप पूरी तरह ठीक हो गया फिर साथियों एक condition आती है कि आपका right kandha jam हो गया हो अगर आपका right side frozen shoulder हो रहा है आपका kandha jam हो गया है तो उसको homeopathy में ठीक करने की बहुत कारगरदवा sangunaria candensis है आप sangunaria candensis 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार उस इस्टिती में ले सकते हैं जब आपके right kandha jam हो रहा हो और आपको रात में तकलीफें बढ़ रही हो रात में आपका pain बढ़ रहा हो उस इस्टिती में आपको frozen shoulder को ठीक करने की homeopathy में number एक दबा है sangunaria candensis अगर साथ ही हो आपके left shoulder में pain हो रहा है और left shoulder आपका jam हो गया है जो कि less common है right shoulder से क्योंकि हम लोग right hand से लिखते हैं तो यह जादे strain आता है लेकिन अगर आपका left shoulder jam हो रहा है तो इसकी भी homeopathy में बहुत कारगर दबा है और दबा का दाम है ferum metallicum ferum metallicum 30 दो दो मूँ दिन में 3 बार आप उसे स्टिती में ले सकते हैं कि जब आपको यह frozen shoulder के साथ साथ आपको भारी पन लग रहा हो आप में anemic हो आप में एकसर खून की कमी रहती हो और आपके कुछ भी उठाने में एक भारी पन का एसास हो रहा हो और गर्म सिकाई करने से आपको आराम मिल रहा हो अगर यहाँ इस इती आप में हो तो आपके left-sided frozen shoulder को ठीक करने की होमियोपैटी में सबसे कारगर दवा फेरम मिटैलिकम है इसका 30 पावर में दो-दो-बून दिन में तीन बार लेके आप अपने कष्ट का निवारण कर सकते हैं एक condition साथ यह frozen shoulder में जो अकसर आपने कभी experience करे राद भर कंधों में दर्द रा और सुबह दर्द खत्म हो गया तो अगर यहाँ condition आपको frozen shoulder की इस्थिती में है कि कंधे में राद भर दर्द रा और सुबह सई हो गया तो इस इस्थिती में frozen shoulder को ठीक करने की बहुत कारगर दवा मिजेरियम है आप मिजेरियम 30 दो दो बून दिन में टीम बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका जो राद का दर्द है frozen shoulder का यहाँ भी खत्म हो गया और आप पूरी तरह ठीक हो गए फिर साथी में condition आती है कि आपको इसके हाथ के movement से तकलीफ बढ़ रही है एक हमने आपको बताया हाथ के movement से आराम मिला लेकिन अगर हाथ के movement से आपके कंदे में तकलीफ बढ़ रही है exertion से तकलीफ बढ़ रही है तो आपको खुम्योपैथी में इस symptom को ठीक करने की और frozen shoulder को खतम करने की सबसे कारगर दवा है ब्राइनिया इलबा आप ब्राइनिया इलबा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका कंदा भी free हो गया और आपका जो exertion यानि काम करने पे इस कंदे में तर्द बढ़ने वाली कैफियत है वहाँ खतम हो गई और आप बिल्कुल पूरी तरह स्वस्त हो गए फिर साथी में condition आती है frozen shoulder में कि आपके frozen shoulder भी हो रहा है और आपके spine में भी pain हो रहा है अगर यहाँ condition आप में है frozen shoulder में तो इसको ठीक करने के हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है जलसीमियम जलसीमियम 30 पावर में दो दो बूर दिन में तीन बार आप उस इस्थिती में frozen shoulder की ले सकते हैं जब आपके प्यास ना लगती हो आपके spine से pain आता हो आपके पूरे शरीर में दर्थ, कमजोरी, dullness, dizziness, drowsiness, weakness रहती हो और आपको frozen shoulder हो उस इस्थिती में जलसीमियम 30 निश्चित रूप से आपको अराम देकर आपके frozen shoulder को ठीक कर देगी फिर एक condition आती है साथियों कि जब आपने कंदे को उपर उठाया, हाथ को उपर उठाया हाथ को उपर उठाने पे आपके कंदे में pain होने लगा अगर यहाँ condition आप में हो रही हो कि आप जब arm को lift करते हैं अब words उपर की तरफ तो आपके pain होता है तो homeopathy में उस symptom को ठीक करने की और frozen shoulder को ठीक करने की सबसे कारगर दवा leadum posture है आप leadum posture 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले ले आप देखेंगे कि आपके जो चुबन हो रही है कंदे बे करन सी हो रही है वहाँ भी खतम हो गई और हाथ उपर करने पे आपका pain खतम होने लगा और likewise आपका frozen shoulder की मर्स भी खतम होने लगा फिर एक condition आती है साथ ही हो कि आपके दोनों तरफ के shoulder freeze हो रहे हो और आपके pain कभी इदर कभी इदर मतलब वो वेंडर कर रहा हो कभी right side हो रहा है shoulder में कभी left side हो तो जब यह transformation हो तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है Simisifuga आप Simisifuga 200 पावर में दो दोगों दिन में दीन बार ले सकती है जब आपके दोनों shoulders में pain हो आप freeze हो रहे हो frozen shoulder हो आपकी neck muscles में pain हो और pain इधर से उधर travel कर रहा हो कभी यहां कभी यहां यहां condition अगर आप में है तो इसकी दवा हुमें पैथी में Simisifuga है एक condition साथी हो आती है frozen shoulder में कि मौसम बदला तो दर्द होने लगा यहां बड़ी common condition है frozen shoulder के लिए तो अगर मौसम बदलने पे आपके pain कंदे में बढ़ रहे हो तो उस symptom में frozen shoulder को ठीक करने की होमियोपैथी में सबसे कारगर दवा कलकेरिया फॉस है आप कलकेरिया फॉस 6-6 power की चार टेबलेट सुबा चार साम चार दुपहर चार रात यहीं सुबा दुपहर शाम रात इस तरह आप चार बार कलकेरिया फॉस 6-6 power में ले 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 आप देखेंगे कि आपका यह जो change of weather में pain हो रहा या खतम होने लगा और आप ठीक होने लगे एक condition आती है साथियों जब बहुत बदली हुई थंडर स्टॉर्म हुआ बहुत बदली वाला मौसम हो गया तो pain बढ़ गया अगर वहाँ condition आप में हो तो उस condition में homeopathy में frozen shoulder को ठीक करने की बहुत कारगरता है रोडो टेंडरॉन है आप रोडो टेंडरॉन 30 पावर में दो द उनकी कारकरतवा frozen shoulder को ठीक करने की रोडो टेंडरॉन है फिर एक इस्तिती आती है साथियों frozen shoulder में कि जब मरीज को अचानक दर्द उठा और अचानक चला गया और एक बड़ा अजीबो गरीब symptom हुआ कि उसको लगा कि चलने पे उसकी तकलीब बढ़ेगी लेकिन वो अब कर्द आपको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारकरतवा कार्बोलिक एसीड है आप कार्बोलिक एसीड थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले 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 आप देखेंगे कि आपका यहाँ जीबो गरीब symptom है कि आपको लगा कि आप चल रहें तकलीफ बढ़ रही है लेकिन आप चले और तकलीफ नहीं बढ़ी यहाँ सिंटम आप में रहे तो कार्बोलिक एसीड थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले पर यहाँ सिंटम और फ्रोजन शोल्डर दोनों बातें आपकी ठीक हो जाएंगी फिर एक कंडिशन आती कि होमियोपैती में बहुत कार्गर दवा उसे स्टिफनेस को खतम करने की होमियोपैती में बहुत कार्गर दवा गवाई कम है आप गवाई कम का मदट इंचर दस पून चार बाल ले ले आप देखेंगे कि आपका जो स्टिफनेस या धीरे धीरे खतम होने लगी और आपका frozen shoulder ठीक होने लगा एक condition आती है सातियों frozen shoulder में कि बहुत रितने काटने वाला दर्द हो रहा जैसे फट जाएगा लग रहा है कंधा गिरा जा रहा है फट जाएगा विल्कुल अगर वहाँ sensation आपके दिमाग में भावना आ रही है तो उस भावना के तहट होमियोपेथी में frozen shoulder को ठीक करने की सबसे कारगर दवा है lycopodium आप lycopodium plevitum 30 पावर में दो दो गून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका frozen shoulder खतम होने लगा और जो रेखने काटने वाला दर्द है वहाँ खतम होने लगा और आपके पेट में जो कब्स रहती होगी भारीपन रहता होगा साथ में वहाँ भी ठीक हो जाएगा क्योंकि वहाँ भी lycopodium की दवा का एक symptom है एक साथी होन थोड़ी rare condition है लेकिन किसी को हो सकती है कि आपको heart का rheumaticism हो रहा है और साथ में आपके frozen shoulder है अगर यहाँ condition आप में हो कि आपको सीने में कसाओ महसूस होता हो एक लगता हो tight band chest के across है और आप साथ में आपको frozen shoulder है तो उसको ठीक करने के हुमेपैती में बहुत कारगर जबा है Cactus Grandifolias Cactus 30 power में दो दो बून दिन में तीन बार आप उस condition में ले सकते है जब आपको rheumaticism of heart हो साथ में आपको frozen shoulder हो यह थोड़ा rare है लेकिन साथियों अगर तकलीफ है पता नहीं किसको या symptom हो और आपके हमारी ये बात काम आ जाए इसलिए हम तोड़ा rare symptom भी आपको पताई दे रहे है फिर एक condition आती है साथियों frozen shoulder में कि बहुत भारी पन मैसूस हो रहा है लग रहा है टनो वजन इस कंदे पे रखा या इस कंदे पे जिस पे भी आपको frozen shoulder है तो वहाँ भी एक इस्तिती है जिससे आप परिशान हो सकते है उस परिशानी का भी हर है sulfur आप sulfur 1 EM power की तीन खुराग सुभा तड़के 6 वजे बंच-पच मिनिट के फासले पर weekly ले सकते हैं हर अफ़ते जब आपके कंदों में भारी पन बहुत हो आपको मीठा खाना ज़्यादा पसंद होता हो आपको नहने की आदत ना हो और आपको रात में देर तर जाकते हैं और सुबह आप सोते हों अगर यहाँ conditions आप में हैं तो sulfur आपकी दवा है यहाँ दवा का 3 खुराग 5 पर पर मिनिट के फासले पर weekly लिए कुछ वक्त करने पर इस दिक्कात से यानि फूजें शोल्डर की दिक्कात से आपको निकाल देगी एक condition सातियों आती है फूजें शोल्डर में कि आपको सांस ले रहें तो कंधे में दर्द हो रहा है अगर यहाँ इस्थिति आपको होती है सातियों कि आप जब ब्रीद करते हैं उस समय आपको कंधे में दर्द होता है inspiration में दर्द होता है सांस अंदर लेने में दर्द होता है तो इस condition को होमियोपैथी में फूजें शोल्डर को ठीक करने के और आपको इस पेन दर्दनाक पेन को रिलीव करने की दवा है ammonium mure आप ammonium mureaticum 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 वाल ले लें आप देखेंगे कि आपका अगर inspiration यानि सांस लेने तक में दर्द कंदे में हो रहा इतना दर्द है तो वहाँ ठीक हो गया और आपका frozen shoulder भी ठीक होने लगा एक condition आती है साथी हो frozen shoulder में कि आपको gout के साथ frozen shoulder हो रहा है gout यानि की जहाँ पर protein का deposition ये small joints में आपके होता है और ये उबरे खास और से great टो पैर का और हाथ का जब इसमें सूजा ना जाती है तो इसको gout कहते हैं बाहर निकला हुआ होता है तो अगर gout की स्थिति है और साथ में आपको frozen shoulder है तो homeopathy में उस symptom को और gout को दोनों को एक साथ ठीक करने की दवा है और दवा का नाम है एपोसाइनम एपोसाइनम वो दवा है जो आपके frozen shoulder को भी खतम कर देगी आपके gout को भी ठीक कर देगी इस्पेशली आपके right side frozen shoulder की तकलीफ है एपोसाइनम राइट साइड बहुत अच्छा काम करती है तो और right sided complaint से आपके तो आपको gout और frozen shoulder दोनों को साथ ठीक करने की दवा लाथियों को दवाएं थी frozen shoulder के विशह में वास्तर में बहुत common दिकत है बहुत लोगों को होती है हमने अपने clinical experience में देखा है कि जिनको arthritis होती है उनको अकसर frozen shoulder होता है इन दवाओं से आप लापा सकते हैं लेकिन मैं request करूंगा आपसे निवेदन करूंगा विंती करूंगा कि किसी कुसल चिकिस्तक से पूछ के ही दवा लें पता नहीं आप पर क्या symptom हो जो उन पर नहों और कभी जो हमने दवाएं बताई हैं इससे चिकिस्तक पर विवाद न करें क्योंकि आपके symptom के हिसाब से हो सकता है दवा भिनो वो डॉक्टर भी आपको सही दवा दे रहा कि मरीज का पूरा नहीं चाहता है अगर साथ यूँ आपके मन में कोई कोई हो तो आप हमारे वाट्साइप नंबर चुरानवे पंदा सासो चैसी तीन सो सी नाइन फोर वन फाइफ सेवनेट सिक्स त्री एट सेरो पर अपनी को वाट्साइप कर सकते हैं या फिर नोटिफि करूंगा कि इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को शेयर करिएगा ताकि एजादकारी अन्य लोगों तक भी पहुंच पाए और बेल नोटिफिकेशन बटन को दबाकर क्लिक करके आप निया से निया वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा आपका हमारे साथ रहन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ वाद कर दो कि लिए बहुत ऑ Portuguese अन्य वोमत